फर्वरी दो हजार तेरा 20 मीटर डायामीटर का एक एस्टरोड प्रित्फी के वायु मंदल में प्रवेश करता है ये एस्टरोड 19 किलो मीटर प्रत सेकेंड की रफतार से रश्या के एक सहर की तरफ बढ़ रहा था तेजगती से गिरता हुआ ये एस्ट्रॉइड प्रित्वी की सर्फेस से सिर्फ 30 क्लोमीटर उपर ब्लास्ट हो गया इस एस्ट्रॉइड का सर्फेस से 30 क्लोमीटर उपर विस्फोर्ट एतना भेंकर था कि रसिया के 6 सर इसकी चपेट में आए और लगबग 7200 घर छती ग्रस्थ हो गए और तक्रीबन 1500 लोग घायल हुए अगर उस एस्ट्रॉइड का विस्फोर्ट सर्फेस से 8 क्लोमीटर उपर होता तो 2013 मर्शिया के वो सहर नक्से से गायब हो चुके होते या फिर अगर वो एस्ट्रॉइड 20 मीटर डायामीटर का ना होके 60 मीटर डायामीटर का होता तो उसका विस्फोर्ट 30 क्लोमीटर उपर ना होके सिर्फ 8 क्लोमीटर उपर ही होता प्रित्वी से देखने पर अंत्रिच हमें जितना शांत नजर आता है दरसल वैसा है नहीं एक सेब के आकार से लेकर कई किलोमीटर लंबे चोड़े एस्टरोइट्स और कॉमेट्स अंत्रिच में घूम रही हैं जिनमें रोजाना हजारों की संख्या में छोटे छोटे एस्टरोइट्स प्रित्वी के एट्मोसफेर में प्रवेज करते हैं लेकिन प्रित्वी का वरदान रूपी वायू मंडल उन छोटे एस्टरोइड को एर फ्रिक्षन की वज़े से प्रित्वी की सता पर पहुचने से पहले ही खतम कर देता है लेकिन अगर एस्टरोइड का आकार साथ मीटर डायामीटर या इससे अधिक होता है तो प्रित्वी का वायू मंडल एस्टरोइड को खतम नहीं कर पाता और उसके प्रित्वी की सता से टकराने के चांसे इस बढ़ जाते हैं नौ जनवरी 2017 जब पूरी दुनिया अपने देनेक कारियों में व्यस्त थी उस समय करीब 25 से 30 मीटर का एस्टरोइड प्रित्वी की तरब बढ़ रहा था लेकिन वो एस्टरोइड चांद के गुर्त्वा कर सड़ की वज़य से प्रित्वी के वायु मंडल में प्रवेश ना करके प्रित्वी और चांद के बीच से निकल गया अंतरिच में भटकते हुए एस्टरोइड प्रित्वी से जीवन का नामू निसान मिटाने की छमता रखते हैं लाखों साल पहले एक एस्टरोइड ने ही डैनासोर की पूरी प्रजाती को खतम कर दिया था हम अभी तक सुरच्छित हैं और किसी भी एस्टरोइड का सिकार नहीं हुए तो इसका स्रेय जाता है ब्रस्पती ग्रह को क्योंकि ब्रस्पती ग्रह का गुरत्वाकर सर्बल इतना तीवर है जो एस्टरोइड के पाथ को बदल देता है अंत्रिच में केवल एस्टरोइडी एक मात्र खत्रा नहीं है बलकि एस्टरोइड से भी कई गुना ज़्यादा खत्रनाक होते हैं भटकते हुए लावारिस ग्रह इन ग्रहों को रोज प्लानेट बोला जाता है ये ग्रह लावारिस इसलिए होते हैं क्योंकि इनका कोई भी तारा नहीं होता या यूं कहें कि ये किसी भी तारे का चक्कर नहीं लगाते ये रोज प्लानेट सीधे आकास गंगा का ही चक्कर लगाते हैं या फिर आकास गंगा में रेंडमली इदर से उदर भठकते रहते हैं आम तोर पर रोज प्लानेट का निर्माड दो तरह से होता है एक तो वो जब तारों का निर्माड हो रहा होता है तब ग्रहों का भी निर्माड होता है उसी समय रोज प्लानेट बन जाते हैं और दूसरा कारण है ग्रहों का आपस में टकरा जाना कई बार ऐसा होता है कि तारे की परिक्रमा करते हुए दो ग्रह आपस में टकरा जाते हैं जिस वज़े से परिक्रमा करते हुए ग्रह का पाथ चेंज हो जाता है और वो ग्रह सॉलर सिस्टम से बाहर निकल जाता है अब हमारी समझ में ये बात तो आती है कि रोज प्लानेट क्या होते हैं लेकिन सवाल ये है कि रोज प्लानेट एस्टरोइट्स और कॉमेट्स से भी ज़्यादा खतरना क्यों होते हैं। आईए जानते हैं। हम आकास गंगा में किसी भी तारे को डिटेक कर लेते हैं। क्योंकि तारों का खुद का प्रकास होता है। लेकिन ग्रहों का खुद का प्रकास नहीं होता। इस वज़े से ग्रहों को डिटेक करना मुस्किल होता है। हालां कि किसी भी तारे का चक्कर लगाते हुए ग्रहों को डिटेक करना आसान है। लेकिन भटकते हुए लावारिस ग्रह को डिटेक कर पाना बेहद मुस्किल होता है आपने इंटरनेट पर एक अफ़वा तो सुनी ही होगी कि प्रित्वी प्लानेट एक्स नाम के ग्रह से टकराने वाली है मैं आपको बता दूं कि फिलाल ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला लेक की वजह से सॉलर सिस्टम के अंदर खिचा चला आता है जिस वजह से सॉलर सिस्टम में चक्कर लगा रहा है ग्रहों से वो लावारिस ग्रह टकरा जाता है वैसे इसकी संभावना बहुत कम है कि हमारी प्रित्वी किसी ग्रह से टकराई क्योंकि हमारे सबसे नजदी की रोज प्लानेट ही हमसे 7 प्रकासवर्स दूर है अंतरिच में एस्टरोइट्स और लावारिस ग्रही एक मात्र खत्रा नहीं है एस्टरोइट्स और लावारिस ग्रह से भी खतरनाक होते हैं shooting stars जिनकों की hypervelectric star भी बोला जाता है आपने तूटते हुए तारों के बारे में तो सुना ही होगा तूटते हुए तारों को देखकर लोग मननत यानि विस मांगते हैं मैं आपको बता दूँ जो हम देखते हैं वो तूटते हुए तारे नहीं होते बलकि एस्टरोल्ट्स और कॉमेट्स होते हैं जो कि प्रित्फी के वायू मंडल ये फ्रिक्सन यानि घरसड की वज़े से हमें चमकते हुए दिखाई देते हैं जिनको देखकर हम वेश मांगते हैं वैसे दूआ करना कि आप कभी तूटता हुआ तारा ना देखें क्योंकि तूटता हुआ तारा जो तबाई मचाता है उसकी हम कलपना भी नहीं कर सकते तूटता हुआ तारा किस तरह से तबाई मचाता है? ये जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि तूटते हुए तारे का निर्माण कैसे होता है तूटता हुआ तारा Binary Star System का हिस्सा होता है Binary Star System में एकी सौर मंडल में दो तारे होते हैं और वो दोनों तारे बीच में कहीं मौजूद Center of Mass का चक्कर लगाते हैं तूटते हुए तारों का निर्माण दो तरह से होता है पहला तो ये कि जब तारे बुड़े हो जाते हैं यानि तारों का Eden खतम हो जाता है तब Binary Star System के किसी एक तारे में सौपर नोवा विस्पोर्ट हो जाता है जिस वज़े से दूसरा तारा सौर मंडल से बाहर धकेल दिया जाता है और वो तारा Hyper Velocity गेन कर लेता है इस वज़े से तूटते हुए तारे को Hyper Velocity Star बोलते है Hyper Velocity Star को Shooting Star भी बोला जाता है क्योंकि तारे की रफतार गोली की रफतार से भी तेज होती है तूटते हुए तारे की निर्मान का दूसरा तरीका ये है कि अगर कोई Binary Star System किसी Black Hole के नजदीक होता है तो Black Hole की Gravity की वज़े से एक तारा तो Black Hole के अंदर समा जाता है और दूसरा तारा तेज गती से बाहर फैक दिया जाता है और वो Hyper Velocity Star बन जाता है आईए अब जानते हैं कि तूटता हुआ तारा किस तरह से तबाही मचाता है एक लावारिस ग्रह या एस्टरोइड तो सिर्फ एक ही ग्रह को तबाह कर सकते हैं लेकिन तूटता हुआ तारा पूरे सौर मंडल को ही तबाह कर देता है क्योंकि जब भी कोई तूटता हुआ तारा किसी सौलर सिस्टम के पास से गुजरता है तो उस तारे की ग्रेविटी की वज़ा से सौलर सिस्टम में मौझूद ग्रह सौर मंडल को छोड़ बाहर निकल जाते हैं और लावारिस ग्रह बन जाते हैं अगर वो ग्रह सौर मंडल से बाहर ना भी निकलें तब भी वो ग्रह तबाह हो जाते हैं क्योंकि तूटे हुए तारे की ग्रेविटी की वज़े से एस्टरोइट्स और ग्राव उसके पीछे खिछे चले आते हैं जिससे सौर मंडल में ग्रावों की टक्कर और एस्टरोइट्स की बारिस हो जाती है अगर हाईपर वेलोस्टी स्टार सौर मंडल की सीध में आता है तो उसका सौर मंडल के तारे से टक्राने के चांसेज भी बढ़ जाते हैं Hyper Velocity Star इतने तेज होते हैं कि वो आकास गंगा की escape velocity को पार कर आकास गंगा से बाहर निकल जाते हैं दोस्तो इस एपिसोड में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आये हो तो ऐसे ही मज़िदार वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं हूँ आपका दोस्त स्याम फिर से मिलेंगे एक नए एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार